नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों बात करेंगे शिक्षक भर्ती के रिलेटेड, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर वाकई में आप लोग अध्यापक बनना चाहते हैं, सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं और तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, पूरा एनालिसिस समझ कर जाइएगा। MPTET exam एनालिसिस यानी कैसे करें तैयारी, बहुत ही बड़ा यह क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन मार्क होता है दोस्तों सभी के भाई बहनों के लिए, सभी लोग आप भावी अध्यापक हैं। क्वेश्चन मार्क क्या होता है कि कैसे करें तैयारी दोस्तों कि सिलेक्शन हमारा हो जाए, और ये माइंड में लेकर पढ़ नहीं पाते हैं, टेंशन रहता है माइंड में, तो वो टेंशन आज दूर हो जाएगा। और बेहतरीन अभी आपकी इतना टाइम है दोस्तों, तीन महीने का वक्त है, यानी कि अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीने का वक्त है पूरा। आइए स्टडी जो टाइम टेबल है सब कुछ बताते हैं, तो परीक्षा से पहले वीडियो देखकर जाइएगा। आइए पूरा जानेंगे। इसके पहले जान लेते हैं कि प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा जो है आपका MPTT का है, इसमें परीक्षा योजना में क्या-क्या आना है। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप सभी लोगों को मालूम है, फिर भी एक बार बेहतरीन अच्छे से देखिएगा कि पात्रता परीक्षा में आप सभी लोग जानते हैं 150 अंक होगा, प्रश्न पत्र रहेंगे, यानी कि 150 प्रश्न रहेंगे और 150 अंक के रहेंगे। अवधि परीक्षा की ढाई घंटे होता है, यानी 150 मिनट ही रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा और ऋणात्मक मूल्यांकन नहीं, यानी माइनस मार्किंग नहीं है। पात्रता परीक्षा के सभी प्रश्न बहुविकल्पी यानी कि एमसीक्यूज में रहेंगे आपके, ठीक है दोस्तों। और ये बता देते हैं बाल विकास में सभी लोग जानते हैं कंपलसरी रहता है, और आपका गणित कंपलसरी और पर्यावरण, ये तीन आपके जो है दोस्तों सभी कंपलसरी रहेंगे। और बात ही है भाषा यानी कि लैंग्वेज में, फर्स्ट में ज़्यादातर हिंदी और इंग्लिश रहता है, तो ज़्यादातर आपकी हिंदी सेलेक्ट करते हैं और इंग्लिश वाले इंग्लिश सेलेक्ट करते हैं। लेकिन सेकंड लैंग्वेज की बात करें दोस्तों तो पचासी परसेंट लोग यहाँ पे संस्कृत सेलेक्ट करते हैं, क्योंकि संस्कृत बहुत ईजिली लगती है लोगों को, और इंग्लिश लगभग बारह, दस से लेके पंद्रह परसेंट लोग ही करते हैं, और दस से बारह परसेंट और एक दो प्रश्न आपके उर्दू करते हैं और अन्य जो भाषाएं हैं। तो आपके संस्कृत के बहुत ही अच्छी तैयारी कीजिए। और आपके सभी लोग जानते हैं बाल विकास, गणित, पर्यावरण की ये तीनों कंपलसरी। आइए जान लेते हैं कितना किस सब्जेक्ट में पढ़ें। दोस्तों अगर हिंदी भाषा की बात करें, पहले लैंग्वेज में अगर आपने हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट किया है, हिंदी भाषा सेलेक्ट किया है, तो यहाँ पे एग्जाम एनालिसिस जो है आपका यानी कि 25 से 30 है। मिनिमम आपको 25 लाना है और मैक्सिमम आप लोग 30 लाते हैं, और आपका स्कोर कितना रहेगा, 30 रहता है। तो आउट ऑफ 30 में से मिनिमम जो है 25 आपको लाना पड़ेगा, क्योंकि हिंदी भाषा है, हमारी मातृभाषा हिंदी है। बात करेंगे संस्कृत भाषा की, अगर आपने संस्कृत भाषा चूज किया है तो संस्कृत भाषा में आपको मिनिमम 22 मार्क्स लाना पड़ेगा और मैक्सिमम 27 हो सकता है, और टोटल 30 है। मैक्सिमम देखिए 30 में 30 लाते हैं, 100 में से दोस्तों एक ही दो ऐसे कैंडिडेट होंगे, शिक्षक बंधु होंगे जो एक से दो यानी थर्टी ऑफ थर्टी ला सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपके पंद्रह प्रश्न जो होते हैं शिक्षण शास्त्र के प्रश्न पूछे जाते हैं। और शिक्षण शास्त्र के प्रश्न में आपको पता है कि बिरले ही ऐसे व्यक्ति होते हैं, यानी सौ में एक दो मान सकते हैं जो आप थर्टी ऑफ थर्टी ला सकते हैं और लाते हैं, क्योंकि जो Jaiswal Coaching Center के साथ बेहतर पहले से जुड़े हुए हैं, तैयारी कर रहे हैं, वो ज़रूर लाएंगे, तीस में तीस ला सकते हैं। और अभी भी आपके लिए भी मौका है, सब्सक्राइब करें और तीस में तीस लाने का पूरी तैयारी करें। और बात करेंगे गणित और यानी कि मैथ्स की बात करते हैं। मैथ्स में आप सभी लोग जानते हैं बहुत ही देखिए इजली क्वेश्चन होते हैं, कंसेप्ट जो होता है आपका इजली होता है। कंसेप्ट मैंने फिर से स्टार्ट करेंगे नब्बे दिन के सीरीज लेके, मैथ्स की क्लास फिर से स्टार्ट करेंगे। सभी की क्लासेज प्रैक्टिस सेट वीडियोज पहले से अपलोड है, लेकिन क्लास फिर से स्टार्ट करेंगे मैथ्स की, क्योंकि मैथ्स में बच्चे बहुत डरते हैं और डर क्या होता है, वही डर की भावना की वजह से आप लोग क्या है पढ़ने में ध्यान नहीं कर पाते हैं, माइंड आपका क्या है हलचल मचा रहता है माइंड में। आपको देखिए मिनिमम जो है बाईस लाना है और मैक्सिमम सत्ताईस, पंद्रह आपके कंसेप्ट के प्रश्न रहेंगे और पंद्रह प्लस आपके दोस्तों पेडागॉजी यानी शिक्षण शास्त्र के प्रश्न रहेंगे। तो ज़्यादातर जो नंबर कम आते हैं शिक्षण शास्त्र में कम आते हैं। कंसेप्ट की तैयारी बेहतरीन कीजिए और शिक्षण शास्त्र की तैयारी कीजिए, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। और Jaiswal Coaching Center में बेहतर शिक्षक तैयारी के लिए, क्योंकि मध्य प्रदेश का नंबर वन चैनल बन चुका है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आपकी एग्जाम पैटर्न पर ही क्वेश्चन आते हैं, संभावित प्रश्न होंगे या एग्जाम में आए हुए प्रश्न होंगे। अब बात करें इंग्लिश लैंग्वेज की, अगर आपने सेलेक्ट किया है दोस्तों, यहाँ पे जो एग्जाम एनालिसिस है वह मिनिमम जो है आपका बाईस मार्क्स लाना है और मैक्सिमम सत्ताईस मार्क्स लाना है, यानी आउट ऑफ थर्टी में से इतना लाना ही पड़ेगा, यानी अगर हमें सिलेक्शन पाना है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं बाल विकास यानी सीडीपी की बात करेंगे, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। इसमें बहुत ही अच्छा रहता है दोस्तों। बच अच्छा क्या है कि आउट ऑफ थर्टी में से मिनिमम जो है बाईस मार्क्स हमें लाना है और मैक्सिमम छब्बीस। यहाँ पे छब्बीस क्यों? क्योंकि सत्ताईस अट्ठाईस तीस हम क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कहीं बाल विकास में तीस में तीस लाना पाँच सौ में एक व्यक्ति ऐसा होगा या कह सकते हैं हजारों में एक व्यक्ति होगा जो तीस में तीस ला सकता है, वरना बाल विकास के ऐसे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टोटल कॉम्बिनेशन क्वेश्चन रहेगा। आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों, चालीस परसेंट इजली क्वेश्चन होंगे जो सभी लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है, और आपके बीस परसेंट कुछ ऐसे क्वेश्चन रहेंगे जो समान रहेंगे, ठीक है, और बीस परसेंट कुछ ऐसे क्वेश्चन रहेंगे जो कंपटीशन लेवल पे रहेंगे, और बीस परसेंट जो ऐसे क्वेश्चन रहेंगे जो साल दो, दो साल से तैयारी कर रहे हैं, हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, उनके लिए रहता है। तो ये जो बीस परसेंट हो लगते हैं इनका सिलेक्शन तो पक्का रहता है, लेकिन ये लोग रैंक हासिल करते हैं दोस्तों। जी हाँ, अब पूरा जानेंगे इसके साथ पर्यावरण यानी ई वी एस की बात कर लेते हैं दोस्तों।
ठीक है, ईवीएस में बात करेंगे कि हमें मिनिमम जो है 20 मार्क्स लाना है और मैक्सिमम यहाँ पे 25, क्योंकि यहाँ पे आपको देखिए नदी, पहाड़, तालाब, पर्वत सभी प्रश्न आते हैं ज़्यादातर, और आपके एम पी टी टी जी के से भी एक दो प्रश्न आता है, जो करंट अफेयर्स चल रहे हैं एक दो प्रश्न आता है, तो यहाँ से इसलिए हमने 20 मिनिमम लाना है और मैक्सिमम। तो दो भाषाएं आपकी ऐसी है जो ज़्यादातर ज़रूरी अंक और रिक्वायर्ड मान, रिक्वायर्ड जो मार्क्स है आपके अंक है वो भी जान लेते हैं। न्यूनतम देखिए पहले भाषा में जो आपने सेलेक्ट किया हो उसमें हमें क्या है 27 मार्क्स अगर एवरेज ला रहे हैं, और सेकंड लैंग्वेज में अगर हम 25 मार्क्स एवरेज ला रहे हैं, और बाल विकास में अगर हम 23 मार्क्स जो है एवरेज ला रहे हैं, और पर्यावरण में 23 एवरेज ला रहे हैं, और गणित में आपके 22 एवरेज ला रहे हैं, तो 120 हमारा यहाँ पे क्या होता है पक्का हो जाता है। हम हम स्कोर कितना कर पा रहे हैं, हम 120 स्कोर पा रहे हैं, तो 120 कर पा रहे हैं। आपने वर्ग दो या वर्ग एक में देखा होगा, वर्ग दो में आपने देखा है कि जिनका जो सिलेक्शन हुआ है, जिन्होंने 110 या 115 प्लस का सिलेक्शन सभी लोगों का हुआ है। तो आप लोग यहाँ पे लगा सकते हैं कि कैसा स्कोर जा रहा है, थोड़ा हाई रहेगा। जो आपके वर्ग एक, ए, तीन की ग्यारह बारह में एग्जाम हुए थे उनसे थोड़ा रिक्वायर्ड हाई रहेगा, ये जान लीजिएगा। वो से बहुत से सिंपल थे क्योंकि 9 साल बाद हो रहे हैं, कंपटीशन हाई हो गया है, लेवल चेंज हो गया है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे अगर किसी में कम आ रहे हैं, अगर किसी में कम आ रहे हैं तो किसी में आपको 2-3 नंबर कम अगर आ, आ रहे हैं तो किसी सब्जेक्ट में 2-3 नंबर बढ़ाना पड़ेगा। यानी मिनिमम जो है आपका 120 लाना ही लाना है और मैक्सिमम जो है आप 150 में से 150 ला सकते हैं। वो आपकी क्षमता है, वो आपका आईक्यू लेवल है कि हमारी क्लास कितना ज़्यादा अटेंड करते हैं, हमारी वीडियोज कितना ज़्यादा देखते हैं और सभी कितने बार देखते हैं। ये भी एक दो, दो बार देखिए, प्लेलिस्ट एक बार उठाइए, सभी एक बार, जो अच्छा लगे वही पढ़िए, क्योंकि जो अच्छा लगेगा वो पढ़ेंगे, फिर आपके माइंड में और अच्छा लगेगा कि नहीं यार और पढ़ना है, सिलेक्शन पाना है और अपना सपना पूरा करना है, अपने परिवार का सपना पूरा करना है। दोस्तों किसी भी इंसान की इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प उसे भिखारी से राजा बना सकती है। तो आप लोग एक पढ़े लिखे हैं, एजुकेशनल आप लोग हैं पूरी तरह से, क्योंकि आप लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आप लोगों का सपना ज़रूर पूरा होगा, क्योंकि शिक्षक राष्ट्र निर्माता के रूप में होते हैं और आप सभी लोग जानते हैं। आप सभी लोगों को मैं सलाम करता हूं। जय हिंद दोस्तों। एक बार जब सिलेक्शन मिल जाएगा तो मैसेज ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और नीचे LINK आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप का दे दूंगा। आपको पीडीएफ फाइल नोट्स विथ सब कुछ आपको फ्री मिलेगा, क्योंकि हमारा जो CHANNEL है राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करते हैं, शिक्षक भर्ती का CHANNEL है, जो आपको इसी से रिलेटेड क्वेश्चन और वीडियोज मिलेंगे। धन्यवाद सभी का। जय हिंद दोस्तों।